ॐ ब्रह्म बृहस्पतये नमः। ॐ ब्रह्म बृहस्पतये नमः।
नमस्कार, मैं हूं प्रियंका तिवारी। मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। guruvar vrat ke uddyapan ki puja vidhi दिखाने से पहले मैं बात करूंगी कि guruvar vrat का उद्यापन हमें कब करना चाहिए। guruvar vrat हम दो तरीके से करते हैं। पहला 16 गुरुवार या 21 गुरुवार का हम संकल्प लेकर करते हैं। दूसरा अनिश्चित समय तक, यानी कि एक वर्ष, दो वर्ष, जितने वर्ष भी हमें गुरुवार व्रत करना होता है उतने गुरुवार व्रत करके और फिर उद्यापन करने की सोचते हैं। दोनों ही स्थिति में हमें guruvar vrat का उद्यापन कब करना चाहिए? दोनों ही स्थितियों में हमें guruvar vrat का उद्यापन किसी भी शुभ मुहूर्त में ही करना चाहिए। अगर हम 16 गुरुवार या 21 गुरुवार के व्रत करते हैं तो जैसे ही हमारे 16 गुरुवार पूरे होने होते हैं वैसे ही हमें पंडित जी के पास जाकर शुभ मुहूर्त पूछना चाहिए। अगर 17वें गुरुवार में आपका शुभ मुहूर्त आता है तभी आपको guruvar vrat का उद्यापन करना चाहिए, अन्यथा नहीं करना चाहिए। अन्यथा 18वें गुरुवार, 19वें, 20वें गुरुवार, भले ही गिनती बढ़ती रहे, गिनती बढ़ने में कोई नुकसान नहीं है, लेकिन व्रत का उद्यापन शुभ मुहूर्त में ही करना चाहिए। यहाँ तक कि जब मैंने उद्यापन किया था तो शुभ मुहूर्त दिखवाकर ही उद्यापन किया था। शुभ मुहूर्त का महत्व आप इसे उदाहरण से समझ सकते हैं। एक उदाहरण मैं आपको देती हूँ कि अगर आप किसी से मिलने दूर शहर जाते हैं और अगर आप बिना पता किए ही उससे मिलने चले जाते हैं और अगर वो घर में अनुपस्थित मिले, आपको मिले ही ना, तो आपका क्या होगा? इतना किराया भाड़ा तो लगा ही, साथ ही साथ जो आपको परेशानी हुई वो अलग, और यानी कि आप असफल हुए, उनसे मिलने में आप असफल हुए। ठीक उसी प्रकार हर एक चीज का सही समय होता है। किसी भी शुभ काम को करने के लिए सारी स्थितियां अनुकूल होनी चाहिए, सारी ग्रह नक्षत्र या सारी चीजें जो है अनुकूल होनी चाहिए, तभी हम जो कार्य करते हैं वो कार्य हमारे सफल होते हैं। इसलिए जो है उद्यापन जो है शुभ मुहूर्त में करवाना चाहिए। किसी भी व्रत का उद्यापन जहां तक संभव हो सके तो ब्राह्मणों द्वारा ही करवाया जाना चाहिए। वो क्यों? वो इसलिए कि हर एक व्रत की सफलता उद्यापन पर ही निर्भर करती है और उद्यापन मंत्रोच्चार विधि से, विधि विधान से किया जाना चाहिए। जो आप अगर कर पाए तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन आ, कई बार क्या है जो हवन वगैरह होते हैं मंत्रोच्चार विधि से हम नहीं कर पाते हैं पूरी विधियां, इसलिए ब्राह्मणों को बुलाया जाना आवश्यक होता है। तीसरी महत्वपूर्ण जानकारी ये है कि हर एक व्रत के उद्यापन में हवन करवाना बहुत ही ज्यादा आवश्यक होता है। हवन अवश्य किया जाना चाहिए। मैंने यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस देखे जिनमें हवन है ही नहीं, हवन बताया ही नहीं गया है। ये बहुत ही गलत जानकारी दी जा रही है। बिना हवन के कैसे कोई उद्यापन हो सकता है, मैं ये खुद ही नहीं समझ पा रही हूँ। हवन बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। शास्त्रों द्वारा भी ये, मतलब इसमें शास्त्रों में भी ये वर्णन आता है कि जो है अग्निमुख और ब्राह्मण के मुख से जो है भगवान भोजन ग्रहण करते हैं। तो अग्नि में यानी कि अग्नि पूजन, हवन तो बहुत ही आवश्यक होता है, तो हवन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा जहां तक संभव हो सके तो guruvar vrat के उद्यापन में थोड़ा बहुत स्वर्ण का दान अवश्य करना चाहिए। चाहे आप नाक की कील ही करें, छोटी सी करें, लेकिन अवश्य करें, क्योंकि स्वर्ण जो है बृहस्पति ग्रह से संबंधित होता है।
और पीला होता है, जरूर करना चाहिए। संभव हो सके तो, नहीं संभव हो तो कोई बात नहीं, कोई वो नहीं है, भगवान श्रद्धा ग्रहण करते हैं। तो चलिए अब मैं पूजा विधि भी दिखा देती हूँ ताकि आपको आइडिया भी हो जाएगा कि guruvar vrat के उद्यापन में क्या क्या चीजें दान करनी चाहिए, क्या क्या चीजें करनी चाहिए, क्या कैसी विधि होती है। साथ ही साथ कई बार ऐसी स्थितियां आ जाती हैं कि पंडित जी नहीं आ पाते हैं या फिर कई बार हम सोलह गुरुवार का व्रत करते हैं तो नहीं संभव हो पाता है कि पंडित जी आ पाए, या फिर जैसे कि लॉकडाउन की स्थिति हो गई, बहुत सारी स्थितियां अब आने लगी हैं आने वाले समय में। तो आप खुद से भी उद्यापन कैसे कर सकते हैं आगे वीडियो में समझ पाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करिए ताकि इसी तरह के धार्मिक वीडियोस आपको मिलते रहें। तो चलिए पूजा विधि शुरू करते हैं।
तो guruvar vrat के उद्यापन में पूजा की तैयारी के लिए एक लकड़ी के पाटे के ऊपर पीला कपड़ा बिछाने के बाद भगवान विष्णु की प्रतिमा को आसन प्रदान करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके घर में केले का पौधा गमले में लगा हुआ हो तो उस गमले को भी आप पूजा के स्थान पर रखकर और केले के पौधे में भगवान बृहस्पति देव की पूजा कर सकते हैं। लेकिन अगर जैसे कि कई लोगों के घर में बाहर लगा हुआ होता है तो अंदर लाना संभव नहीं हो पाता, ऐसी स्थिति में आप बाहर ही जो है केले के पौधे में भगवान बृहस्पति देव की पूजा कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर भगवान विष्णु की प्रतिमा को आसन प्रदान करने के बाद हम कलश स्थापना की तैयारी करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले अष्टदल कमल बनाना चाहिए। तो यहाँ पर हमने हल्दी से अष्टदल कमल बनाया है। और अब कलश बनाने के लिए कलश के गले में मौली धागा जरूर बांधना चाहिए। स्वास्तिक बना लें और इसके बाद कलश के अंदर जल डालने के बाद गंगा जल डालें, साथ ही साथ अक्षत, फूल, हल्दी, सुपारी और दक्षिणा डालें। और इसके बाद आम के पत्ते लगाने के बाद कलश के ऊपर एक कटोरी में पीले चावल या फिर गेहूं भी आप रख सकते हैं। इसी के साथ दीपक रखने के साथ कलश निर्माण पूरा हो जाता है। अब हम पान के पत्ते के ऊपर गौरी गणेश की स्थापना करेंगे। तो यहाँ पर हमने सुपारी में मौली धागा बांधकर भगवान श्री गणेश को बनाया है और साथ ही साथ हल्दी से हमने यहाँ पर गौरी माता का निर्माण किया है। तो पान के पत्ते के ऊपर गौरी गणेश की स्थापना भी हो चुकी है। अब पूजा शुरू करने के लिए सबसे पहले अपने आप को पवित्र किया जाता है। तो अपने ऊपर कुश की मदद से तीन बार जल डालते हुए पवित्रीकरण करें। मंत्र आप स्क्रीन पर देख पाएंगे। पवित्रीकरण करने के बाद हमें आचमन करना चाहिए। तो उल्टे हाथ की मदद से सीधे हाथ में जल डालते हुए मुख में छुआना होता है या फिर जल पी भी सकते हैं। और इस तरह से आचमन करें। ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम नारायणाय नमः और चौथी बार ओम ऋषिकेशाय नमः बोलते हुए हाथ धो लें, हाथों को अच्छी तरह से पोंछ लें। और इसी के साथ जो है दीपक प्रज्वलित करने के बाद अब हम व्रत के उद्यापन का संकल्प लेंगे।
संकल्प के लिए आपको हाथ में लेना है चावल, फूल, कुशा, दक्षिणा और थोड़ा सा जल डालने के बाद हाथ जोड़कर बोलना है कि मैं अपना नाम बोल लीजिए, अपने नाम के बाद अपना गोत्र बोल लीजिए। आज सोलह गुरुवार या इक्कीस गुरुवार या फिर गुरुवार व्रत पूर्ण करने के बाद अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए गुरुवार व्रत का उद्यापन करने का संकल्प लेती हूँ। हे प्रभु, हमारी मनोकामना पूर्ण कीजिएगा। इस प्रकार से बोलते हुए उनके चरणों में जो है चावल फूल छोड़ दीजिए। अब पूजा शुरू करने के लिए सबसे पहले भगवान का आवाहन किया जाता है। तो सबसे पहले भगवान श्री गणेश के आवाहन के लिए हाथ में लें चावल और फूल, हाथ जोड़कर बोलें कि हे श्री गणेश, गुरुवार व्रत के उद्यापन में पूजन हेतु मैं आपका आवाहन करती हूँ, कृपया करके यहाँ पर विराजें और अपनी पूजा का सौभाग्य प्रदान करें और हमारी पूजा स्वीकार करें। ऐसा बोलते हुए चावल फूल छोड़ दें। पुनः चावल फूल लें, माता गौरी का आवाहन करना है कि हे गौरी माता, गुरुवार व्रत के उद्यापन में पूजन हेतु मैं आपका आवाहन करती हूँ, कृपया करके यहाँ पधारें और अपनी पूजा का सौभाग्य प्रदान करें। इस
ओम गणेश अंबिकाभ्याम नमः बोलते हुए चावल फूल गौरी गणेश के ऊपर छोड़ दें। इसी तरह से कलश में भी सभी देवी देवताओं का आवाहन करने के लिए बोलना है कि हे कलश के सभी देवी देवताओं, हे वरुण देवता, मैं आपका आवाहन करती हूँ, कृपया करके कलश में विराजें और अपनी पूजा का सौभाग्य हमें प्रदान करें और हमारी पूजा स्वीकार करें।
इसके बाद अब हम भगवान विष्णु का ध्यान करेंगे। यहाँ पर हम भगवान विष्णु का केवल ध्यान कर रहे हैं, ना कि आवाहन, क्योंकि आवाहन तो आपने पहले किया ही होगा जब आपने व्रत शुरू किया होगा। जब व्रत शुरू किया जाता है तो भगवान का आवाहन किया जाता है, उनकी स्थापना की जाती है। तो चूँकि जो है प्रतिमा में भगवान स्थापित होते हैं, पूजित होते हैं, इसलिए जो है केवल भगवान का ध्यान किया जाता है। लेकिन अगर आप पहली बार शुरू कर रहे हैं और कैसे आवाहन बोला जाता है ये आप जानना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिया जा रहा है, आप उसको बोल के जो है आवाहन कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर केवल ध्यान बताने जा रहे हैं। तो ध्यान के लिए आपको लेना है हाथ में चावल और फूल और बोलना है कि हे भगवान विष्णु, गुरुवार व्रत के उद्यापन की puja vidhi स्वीकार कीजिएगा और अपना आशीर्वाद प्रदान कीजिएगा और हमारी मनोकामना पूर्ण कीजिएगा। ओम विष्णवे नमः बोलते हुए चावल फूल भगवान के चरणों के पास छोड़ दीजिए। और अब पूजा शुरू करने के लिए सबसे पहले भगवान श्री गणेश की पूजा की जाती है, इसलिए सबसे पहले उन्हें हम जल से स्नान कराएंगे।
लेकिन
षोडशोपचार puja vidhi में सबसे पहले भगवान को आसन दिया जाता है। इसके बाद पाद्यम यानी कि पैर धोए जाते हैं। अर्घ्य प्रदान करने के बाद और आचमन कराने के बाद ही स्नान के लिए जल अर्पित किया जाता है। तो अगर आप षोडशोपचार विधि से ये चारों चीज़ें करना चाहते हैं तो कुश की मदद से जब आप जल अर्पित करें तो चारों चीज़ों के लिए जो है आप जल अर्पित कर सकते हैं, या फिर आप सामान्य तरीके से करना चाहें तो केवल स्नान के लिए भी जल अर्पित कर सकते हैं। भगवान श्री गणेश को जल से स्नान कराइए। ओम गंगणपतये नमो नमः, ओम गंगणपतये नमो नमः, इस प्रकार से बोलते हुए। और इसके बाद जो है गौरी माता को भी जल से स्नान कराना चाहिए। तो ओम गौरी देव्यै नमः, ओम गौरी देव्यै नमः। गौरी माता को स्नान कराने के बाद कलश में भी जल अर्पित करना चाहिए। ओम वरुणाय नमः।
और कलश में जल अर्पित करने के बाद जो है सभी को वस्त्र इत्यादि अर्पित किए जाते हैं, उपवस्त्र और यज्ञोपवीत अर्पित किया जाता है। तो सबसे पहले भगवान श्री गणेश को यज्ञोपवीत यानी कि जनेऊ अर्पित करेंगे। वस्त्र स्वरूप मौली धागा अर्पित कर सकते हैं, लेकिन उद्यापन की बड़ी पूजा है तो वस्त्र ही अर्पित करना चाहिए। यहाँ पर हमने भगवान श्री गणेश को पीला वस्त्र अर्पित किया है, गौरी माता को लाल चुनरी अर्पित की है। इस प्रकार से कलश में भी जो है जनेऊ अर्पित करना चाहिए और मौली धागा आप वस्त्र की भावना करके अर्पित कर सकते हैं। और इसके बाद जो है चंदन लगाना चाहिए, जैसे कि गुरुवार की पूजा है, सबसे पहले हल्दी लगाएं, इसके बाद सिंदूर लगाएं, माता गौरी को भी सिंदूर लगाएं, भगवान श्री गणेश को भी लगाएं क्योंकि उन्हें भी पसंद होता है। कलश में भी इसी प्रकार से हल्दी, चंदन, कुमकुम वगैरह यानी कि पूरा पूजन करते चलना है। इसके बाद अब हम गौरी माता को श्रृंगार अर्पित करेंगे। गौरी माता को श्रृंगार भी अर्पित ज़रूर करना चाहिए, इससे सौभाग्य में वृद्धि होती है। भगवान श्री गणेश को दूर्वा बहुत ज़्यादा पसंद होती है तो उन्हें दूर्वा अर्पित करें। इसके बाद उन्हें पुष्प अर्पित करने के बाद माता गौरी को भी पुष्प अर्पित करें, कलश में भी पुष्प अर्पित करना चाहिए।
और इसके बाद
धूप बत्ती जलाएं, भगवान का धूप दीप करना चाहिए। तो लगातार ओम गंगणपतये नमो नमः, ओम गौरी देव्यै नमः, ओम वरुणाय नमः, इस प्रकार के मंत्रों का जाप करते हुए सारी पूजा विधियां आप करें। धूप दीप करने के बाद भगवान को नैवेद्य निवेदित करना चाहिए, यानी कि भोग लगाना चाहिए। तो जो भी आपके पास सामर्थ्य हो, फल, मिठाई, नैवेद्य आप गौरी गणेश को भोग लगाएं। भोग लगाने के बाद कुश की मदद से भोग में जल जरूर फेरना चाहिए। तो कुश की मदद से तीन बार जल फेरें। और अब हम भगवान को तांबूल यानी कि पान, हल्दी, सुपारी, लौंग, दक्षिणा इत्यादि अर्पित करेंगे। तो गौरी गणेश के बाद कलश में भी पान, सुपारी, दक्षिणा अर्पित करने के बाद अब हम भगवान श्री विष्णु का पूजन करेंगे।
तो जैसा
जैसा कि षोडशोपचार पूजा विधि में भगवान को आसन देने के बाद पाद्यम यानी कि पैर धोए जाते हैं। अर्घ्य देकर आचमन कराने के बाद ही स्नान कराने के लिए जल अर्पित किया जाता है। तो इसी प्रकार से आप भी चावल या पान के पत्ते के ऊपर भगवान को आसन देकर चार प्रकार की भावना करके चार बार भगवान को जल अर्पित कर सकते हैं। भगवान को जल से स्नान कराने के बाद भगवान की प्रतिमा को अच्छी तरह से पोंछना चाहिए। इसके बाद वस्त्र, उपवस्त्र और यज्ञोपवीत अर्पित किया जाता है। तो यहाँ पर हम भगवान को यज्ञोपवीत अर्पित कर रहे हैं और इसके बाद हमने भगवान को पीला वस्त्र अर्पित किया है। आपकी अगर सामर्थ्य हो तो आप कुर्ता पैजामा के लिए भी वस्त्र अर्पित कर सकते हैं और पूजा के बाद इन्हें पंडित जी को दान कर देना चाहिए। तो अगर वस्त्र ना हो तो वस्त्र स्वरूप मौली धागा भी आप अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद भगवान को हल्दी लगाना चाहिए, कुमकुम लगाना चाहिए, पीला चंदन लगाना चाहिए और इसके बाद भगवान को फूलों की माला अर्पित करना चाहिए। तो पीले फूल आप भगवान को चढ़ाएं और साथ ही साथ भगवान को तुलसी दल बहुत ज़्यादा पसंद होता है। तुलसी दल के बिना भगवान की पूजा अधूरी मानी जाती है।
भगवान को तुलसी दल अवश्य चढ़ाएं।
इसके बाद धूप दीप करना चाहिए, तो धूप बत्ती जलाएं और चावल या फिर प्रत्यक्ष दीपक जलाकर भी आप दीप कर सकते हैं। धूप दीप करने के बाद भगवान को भोग लगाना चाहिए। तो नैवेद्य में बेसन से बनी किसी चीज़ का भोग भगवान को अवश्य लगाना चाहिए, चाहे बेसन से बनी मिठाई हो या फिर बेसन से बने लड्डू, क्योंकि उद्यापन की विशेष पूजा है तो बेसन के लड्डू या फिर मिठाई ज़रूर भोग लगाकर और दान करें, प्रसाद में बांटें। और फलों की बात करें तो गुरुवार के व्रत में केला विशेष और अनिवार्य होता है, इसलिए एक दर्जन दो दर्जन जितनी आपकी सामर्थ्य हो भगवान को अर्पित करने के बाद दान करें, प्रसाद में वितरित करें। इसके अलावा भी कई और अन्य फल जो पीले होते हैं आप भगवान को अर्पित करके और दान के लिए रख सकती हैं। guruvar vrat के उद्यापन में और भी कई पीली चीज़ें भगवान को अर्पित करने के बाद दान करनी चाहिए, जैसे कि हल्दी विशेष होती है, पीली होती है। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही थोड़ी सी ली है, लेकिन आपको कम से कम सवा या सवा किलो ही लेनी चाहिए, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा आप कितना भी ले सकते हैं, लेकिन कम से कम सवा में होनी ही चाहिए। अन्य चीज़ों की बात करें तो यहाँ पर मैंने गुड़ रखा है, तो गुड़ भी आपको सवा किलो या फिर इससे भी ज़्यादा आप ले सकते हैं। तो भगवान को अर्पित करने के बाद यहाँ पर हम दान के लिए रख देंगे। साथ ही साथ हमने ली है यहाँ पर चना की दाल, तो हम चना की दाल भी भगवान को अर्पित कर देंगे। सारी चीज़ों में तुलसी अवश्य डाल देनी है, क्योंकि भगवान को तुलसी बहुत पसंद होती है। तो यहाँ पर हमने चने की दाल भी भगवान को अर्पित करके रख दी है। और साथ ही साथ जैसा कि आपने हर गुरुवार के व्रत में भोग लगाया है भगवान को चने की दाल और गुड़ का, तो अलग से आपको चने की दाल भिगोकर और उसमें गुड़ डालकर तुलसी डालकर भगवान को भोग ज़रूर लगाना चाहिए। तो यहाँ पर हमने भोग भी लगा दिया है। सारी चीज़ों को भोग लगाने के बाद भोग में कुश की मदद से जल ज़रूर फेरना चाहिए। तो कुश की मदद से तीन बार जल फेरें। और अब हम नारियल में हल्दी कुमकुम लगाकर भगवान को नारियल चढ़ाएंगे। इसके बाद तांबूल यानी कि पान, सुपारी, हल्दी, लौंग, दक्षिणा इत्यादि अर्पित करेंगे। आपकी जितनी सामर्थ्य हो भगवान को दक्षिणा चढ़ाकर पूजा के बाद दान कर सकते हैं। इसके बाद हाथ में चना की दाल लेकर के guruvar vrat uddyapan में भी कथा वाचन अवश्य करना चाहिए। तो सबसे पहले पुस्तक पूजन किया जाता है, चंदन, अक्षत, पुष्प इत्यादि से पुस्तक पूजन करें। इसके बाद कथा वाचन करें। कथा पढ़ने या सुनने के बाद हवन की तैयारी करना चाहिए। उद्यापन में हवन बृहद तौर पर यानी कि बड़े स्तर पर ही करना चाहिए, इसलिए हवन कुंड थोड़ा सा बड़ा लेने का प्रयास करें। हवन के लिए समिधा यानी कि लकड़ी अगर पीपल की मिल जाए तो बहुत ही अच्छा है, नहीं तो आम की लकड़ी से भी कर सकते हैं। अग्नि प्रज्वलित करने के बाद जल घुमाते हुए अग्निदेव का पूजन चंदन, अक्षत, पुष्प, नैवेद्य आदि से करने के बाद हवन सामग्री में घी गुड़ अवश्य मिलाकर और आहुतियां देनी चाहिए। हवन सामान्य मंत्र बताए दे रही हूँ। ओम आग्नेय नमः स्वाहा, ओम श्री गणेशाय नमः स्वाहा, ओम गौरी देव्यै नमः स्वाहा, ओम शिवाय नमः स्वाहा।
ओम श्री विष्णवे नमः स्वाहा। भगवान विष्णु की कई आहुतियाँ जो है आपको देनी चाहिए और इसके बाद जो है भगवान बृहस्पति देव के लिए आहुतियाँ देनी चाहिए। भगवान बृहस्पति देव का जो मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः स्वाहा, इस प्रकार से 108 आहुतियाँ अवश्य दें। लास्ट में पूर्णाहुति के लिए यहाँ पर मैंने सुपारी डाली है, तो सुपारी को घी में डुबोकर जो है आप पूर्णाहुति करें। जल घुमाते हुए हवन संपूर्ण करें। हवन करने के बाद आरती की तैयारी के लिए एक आरती थाल में दीपक के नीचे चावल अवश्य रखें। पीले चावल रखने के बाद दीपक प्रज्वलित करने के बाद अक्षत चंदन पुष्प इत्यादि से दीपक का भी पूजन करने के बाद विधिवत रूप से आरती गानी चाहिए। तो सबसे पहले भगवान श्री गणेश की कर सकते हैं, इसके बाद भगवान विष्णु की कीजिए, भगवान बृहस्पति देव की आरती करनी चाहिए। तो आरती करें। आरती करने के बाद अपने स्थान पर गोल गोल घूमकर प्रदक्षिणा करें और आरती में पुनः जल फेरते हुए इसके बाद ही आपको आरती लेनी चाहिए। आरती करने के बाद आप क्षमा याचना ज़रूर करें कि पूजा पाठ में या पूरे व्रतों के दौरान जो गलतियां हो गई हों वो भगवान क्षमा करें और आपकी मनोकामना पूर्ण करें। क्षमा याचना के बाद अपनी मनोकामना मांगें और उसके बाद पुष्पांजलि अर्पित करें। और अपनी मनोकामना मांगने के साथ ही महिलाएं गौरी माता से सुहाग अवश्य लें, अपने सौभाग्य में वृद्धि के लिए प्रार्थना करें। और इसके बाद जो है आप गौरी गणेश और कलश को जो है विदा कर सकते हैं, क्योंकि प्रतिमा अगर आप पूजा करना चाहते हैं तो उन्हें आप अपने मंदिर में रख सकते हैं, लेकिन गौरी गणेश को आप विदा कर सकते हैं। और कलश शांत हो जाने के बाद जो है विसर्जित भी कर सकते हैं सारी चीज़ें। लेकिन पूजा के आसन से उठने से पहले जो है आसन के नीचे का जल अपने माथे पे अवश्य लगाएं। ऐसा करने से ही आपको पूजा का पूरा फल मिलता है। आसन के नीचे का जल माथे पे लगाएं और
और इसके बाद घर के बाहर जाकर या जहां कहीं भी केले का पौधा लगा हुआ हो, सबसे पहले चावल फूल लेकर ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः बोलते हुए बृहस्पति देव का ध्यान करने के बाद स्नान, चंदन, पुष्प, फल, मिठाई, नैवेद्य और धूप दीप करके भगवान बृहस्पति देव की पूजा करें। या फिर अगर गमले में केले का पौधा लगा हुआ हो तो आप भगवान विष्णु के साथ ही रख कर भगवान विष्णु के बाद जो है उनकी पूजा साथ साथ में ही कर सकते हैं। और सारी पूजा विधि पूर्ण हो जाने के बाद सभी बुजुर्गों का आशीर्वाद लें। वैसे तो ब्राह्मण पूजन और ब्राह्मण भोजन के बाद ही आपको भोजन ग्रहण करना चाहिए, लेकिन अगर ऐसा संभव नहीं हो पाता है तो कम से कम गाय को और कन्याओं को भोजन अवश्य ही करवाना चाहिए। इसके अलावा उद्यापन में अपने बंधु बांधवों, परिवारजनों और अपने पूज्यों को भी अवश्य बुलाना चाहिए। अपने पूज्यों को मतलब कि अपने नंद को, अपने नंद के बच्चों को, दामाद को, इन सभी को भोजन करवाने के बाद दक्षिणा देकर संतुष्ट करने के बाद ही आपको भोजन ग्रहण करना चाहिए। इस दिन आपको सात्विक भोजन करना चाहिए। या तो आप जो पहले से गुरुवार में भोजन करते आ रहे हैं आप वो भोजन कर सकते हैं, या फिर आप पूरा भोजन भी कर सकते हैं, लेकिन भोजन में लहसुन प्याज नहीं होना चाहिए।
तो इस तरह से विधि विधान से जो है व्रत का उद्यापन करना चाहिए। एक रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करिए, ताकि इसी तरह के धार्मिक वीडियोस आपको मिलते रहें।